यकीन मानिए, इस सुपर सॉफ्ट मॉइस्ट केक को कढ़ाई में बनाया है और बिना हैवी क्रीम के डेकोरेट किया है। Hello smarties, welcome to Seema smart kitchen. इस ब्यूटीफुल केक की आइसिंग के लिए हमने बीटर नहीं यूज़ किया है, चम्मच से आइसिंग तैयार की है। इस केक को बनाने के लिए मोटे तले वाली कढ़ाई, भगोना या फिर कुकर गैस पर चढ़ा दीजिए। डेढ़ से दो कप नमक डालिए। नमक को गर्म करके ड्राई कर लीजिए। इसके बाद इसमें स्टैंड या रिंग रख दीजिए, ऊपर से ढक दीजिए। मीडियम फ्लेम पर लगभग 10 मिनट तक प्री हीट होने दीजिए। सिक्स इंच के केक टिन को ऑयल या बटर से ग्रीस कर लीजिए और अब इसमें एक चम्मच मैदा डालिए। मैदे को सब तरफ अच्छे से फैला लीजिए। इसे हम मैदे की डस्टिंग से बना रहे हैं। अगर आप चाहें तो इसमें बटर पेपर भी लगा सकते हैं और एक्स्ट्रा मैदे को इस तरीके से निकाल देना है। Half cup plus two tablespoon गरम दूध एक बर्तन में डाल दीजिए। इसमें ही डाल दीजिए एक चम्मच विनेगर। विनेगर डालने से ये दूध थोड़ा सा फट जाएगा। हमें इसी तरह का दूध चाहिए केक बनाने के लिए। इसमें हम दही नहीं यूज़ कर रहे हैं, इसलिए इस तरीके से यूज़ कीजिए, बहुत ही बढ़िया केक बनेगा। विनेगर नहीं है, लेमन जूस यूज़ कर सकते हैं। इसे साइड में रख दीजिए। एक दूसरे बर्तन में वन फोर्थ कप अनफ्लेवर ऑयल ले लीजिए। ऑयल नहीं है तो मेल्टेड बटर यूज़ कर सकते हैं। इसमें ही डाल दीजिए हाफ कप पिसी हुई चीनी, टू टू थ्री ड्रॉप अपनी पसंद का एसेंस। मैं यहाँ पर मिक्स फ्रूट एसेंस यूज़ कर रही हूँ। ये दो से तीन बूंद ही डालना पड़ता है। अगर आप वेनिला, चॉकलेट या फिर कोई और एसेंस यूज़ कर रहे हैं, हाफ टी स्पून यूज़ कर सकते हैं। अब इन्हें बहुत अच्छे से फेंट लेना है जब तक कि ये बैटर स्मूथ ना हो जाए। चीनी वाले इस बैटर में दूध और विनेगर वाला मिक्सचर डाल दीजिए। इसे भी इसमें ही अच्छे से मिक्स कर लेना है, पर साथ ही इसमें डाल दीजिए two tablespoon milk powder. Milk powder आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। इसकी वजह से केक एकदम परफेक्ट बनेगा। इसी बैटर के ऊपर छन्नी रखिए। इसमें एक कप मैदा, half teaspoon baking soda, half teaspoon baking powder डालिए और छान लीजिए। कट एंड फोल्ड मेथड से मिक्स कर लेना है। अपोजिट डायरेक्शन में नहीं मिक्स करना है, नहीं तो केक में स्पॉन्ज अच्छा नहीं आता है। अगर आपको बैटर की कंसिस्टेंसी थिक लग रही है, टू टेबलस्पून दूध और डाल लीजिए या फिर थोड़ा सा कम या ज़्यादा दूध डाल सकते हैं, पर ये दूध नॉर्मल टेम्परेचर का होना चाहिए। सभी इंग्रेडिएंट मिक्स हो जाने के बाद इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब बैटर को रेडी किए हुए केक टिन में पलट दीजिए।
केक टिन को आगे पीछे और ऊपर से नीचे टैप कर लीजिए। इस तरह से टैप करने से एयर बबल्स अच्छे से निकल जाते हैं। अब तक कढ़ाई प्रीहीट हो चुकी होगी। केक टिन को इसमें रख दीजिए, ढक दीजिए। फ्लेम को लो कर देना है। लगभग 35 से 30 मिनट तक बेक होने दीजिए। हर एक की गैस की हीटिंग अलग-अलग होती है, इसलिए टाइम थोड़ा सा कम या ज़्यादा लग सकता है। मैंने इस केक को 1000 वॉट इंडक्शन पे बनाया है और उस पर बेक होने में 30 मिनट लगे हैं। केक बेक हो जाने के बाद उसे निकाल लिया है, 10 मिनट ठंडा कर लिया है। चलिए अब देख लेते हैं अनमोल्ड करके ये कितना सॉफ्ट बना है। मैंने इस केक टिन पर बटर पेपर नहीं लगाया था, मैदे की डस्टिंग की थी, फिर भी केक कितने आसानी से निकल गया है। अब आप भी इस ट्रिक को यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, बिना कंडेंस मिल्क, बिना दही केक एकदम परफेक्ट बना है, वो भी घर में आसानी से अवेलेबल हो जाने वाले इंग्रेडिएंट से। अब इस केक को नॉर्मल टेम्परेचर पर आने दीजिए, फ्रिज में नहीं भी रखेंगे तो भी चल जाएगा। इसे हम बिना फ्रिज में रखे आइसिंग करेंगे। 300 ग्राम वाइट चॉकलेट कंपाउंड को अच्छे से चॉप्ड कर लीजिए। जब आप इसे चॉप्ड कर रहे हैं, ध्यान से लगभग एक ही साइज़ का चॉप्ड करना है। एक ही साइज़ का चॉप्ड करने से आसानी से मेल्ट हो जाती है। एक भगोने में एक से डेढ़ कप पानी गर्म होने के लिए रख दीजिए। इसके ऊपर दूसरा बर्तन रख दीजिए। मैं यहाँ पर कांच का बोल रख रही हूँ, आप स्टील का भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें ही अब डाल दीजिए 100 ग्राम फ्रेश क्रीम। क्रीम को गर्म कर लेना है। जैसे ही ये क्रीम गर्म हो जाए, इसमें चॉप्ड की हुई वाइट चॉकलेट कंपाउंड डाल दीजिए। अगर आपके पास वाइट चॉकलेट कंपाउंड नहीं है, तब आप डार्क चॉकलेट कंपाउंड या फिर मिल्क कंपाउंड भी यूज़ कर सकते हैं। अब चॉकलेट मेल्ट होने तक चलाते रहिए। इसे चलाना बंद नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखें, नहीं तो चॉकलेट अच्छे से मेल्ट नहीं होगी और आपकी क्रीम ख़राब हो जाएगी। ये देखिए, चॉकलेट बहुत अच्छे से मेल्ट हो गई है। वाइट चॉकलेट के चंक्स इसमें नहीं बचे हैं। फ्लेम बंद कर देंगे। फ्लेम बंद करने के बाद अगर आपके पास में वाइट जेल फूड कलर है तब आप इसमें डाल सकते हैं, नहीं है अवॉइड कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ा सा कलर डिफरेंट आएगा पर केक बिल्कुल टेस्ट में वैसा का वैसा ही रहेगा। जब ये क्रीम थोड़ी सी ठंडी हो जाए तब इसे बहुत अच्छे से चम्मच की सहायता से फेंट लेना है। अगर आपके पास में हैंड विस्क है तो उससे भी फेंट सकते हैं। इस चॉकलेट गनाश को आपको फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल टेम्परेचर पर ही आप इसे फेंट सकते हैं। पर अगर समर का मौसम है तब आप इसे फ्रिज में रखिए और उसके बाद फेंटिए।
इस तरह की कंसिस्टेंसी आने तक फेंट लेना है। और अब ले लीजिए ठंडा हो चुका केक। इस केक को हमने फ्रिज में नहीं रखा है क्योंकि मौसम बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, नॉर्मल टेम्परेचर है। अब इसके लेयर्स कर लीजिए। ऊपर का जो डोम वाला पार्ट है इसे निकाल देना है। उसके बाद आप अगर इसे तीन लेयर करना चाहें कर सकते हैं या फिर दो लेयर कर सकते हैं। मैं इस केक के थ्री लेयर्स कर रही हूँ क्योंकि मुझे केक हाइट में थोड़ा सा ऊंचा चाहिए। वाओ, आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट स्पॉन्ज आया है और केक बहुत मॉइस्ट भी है। वन फोर्थ कप नॉर्मल टेम्परेचर का या फिर ठंडा पानी ले लीजिए। इसमें एक से डेढ़ चम्मच पिसी हुई चीनी डालिए। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। शुगर सिरप रेडी है। केक बोर्ड पर या फिर किसी प्लेट के ऊपर रेडी की हुई क्रीम लगाइए। केक की बीच वाली लेयर रख दीजिए और इसके ऊपर लगा दीजिए शुगर सिरप। जब भी आप केक के ऊपर शुगर सिरप लगा रहे हों, जो साइड वाला पार्ट होता है केक का थोड़ा सा हार्ड दिखाई देता है, डार्क कलर का दिखाई देता है, वहाँ पर शुगर सिरप ज़्यादा लगाना है। शुगर सिरप लगाने से केक बहुत ज़्यादा मॉइस्ट हो जाता है और अगर आप इसे फ्रिज में दो से तीन दिन रखते हैं तब भी ये वैसा का वैसा ही सॉफ्ट रहता है और ऊपर की जो क्रीम है वो भी हार्ड नहीं होती है। उसके बाद मैंने क्रीम लगा ली है, सेकेंड लेयर रख दी है। सेकेंड लेयर पर भी सेम तरीके से शुगर सिरप लगाइए और क्रीम स्प्रेड कर लीजिए। इसके बाद आप इसके ऊपर डायरेक्ट थर्ड लेयर रख सकते हैं, पर मैं यहाँ पर थोड़ी सी टूटी फ्रूटी यूज़ कर रही हूँ या फिर अपने पसंद का कोई भी फ्रूट चॉप करके रख सकते हैं। हल्का हल्का प्रेस करते हुए क्रीम में इसे सेट कर दीजिए। ऊपर से थोड़ी सी क्रीम और लगाइए, स्प्रेड कर दीजिए। इस तरह से क्रीम लगाने से जो आपकी लास्ट लेयर है वो इसके ऊपर स्टिक हो जाएगी। अगर आप डायरेक्ट टूटी फ्रूटी या फ्रूट के ऊपर रख देंगे, आपकी ऊपर वाली लेयर हिलने लगेगी और लास्ट में आपके केक का शेप चेंज हो जाएगा। इसके ऊपर शुगर सिरप लगाने के लिए टूथपिक से छोटे-छोटे होल कर लीजिए। इस तरह से होल करने से शुगर सिरप बहुत अच्छे से अंदर तक चला जाएगा, क्योंकि ये नीचे वाली लेयर है थोड़ी सी हार्ड होती है, पर इस तरह से लगाने से एकदम परफेक्ट हो जाएगी। वैसे मेरे केक की नीचे वाली लेयर एकदम सॉफ्ट है, ये आप देख ही चुके हैं। अब एक पतली सी लेयर लगा देनी है क्रीम की, जिसे हम कहते हैं क्रम कोटिंग। अगर आप मेरे तरीके से आइसिंग कर रहे हैं, मीन्स वाइट चॉकलेट गनाश बनाई है जैसे कि मैंने बनाई है, तब आपको क्रम कोटिंग लेयर को फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। इसके ऊपर आप डायरेक्ट थिक लेयर लगा सकते हैं।
सभी साइड से केक को प्लेन कर लेना है। प्लेन करने के लिए आप इस तरह से स्पैचुला यूज़ कर सकते हैं या फिर प्लास्टिक की शीट भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर कोम टूल से थोड़ी सी डिज़ाइन बना रही हूँ। अगर आपके पास इस तरह का टूल्स है तो बना सकते हैं और अगर नहीं है तो इस तरह का टूल्स आप प्लास्टिक शीट से डीआईवाई तरीके से बना सकते हैं। मैंने बहुत सारी केक रेसिपीज़ में यूज़ किया है। इसे कैसे बनाना है उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब पैलेट नाइफ़ को या फिर नाइफ़ को गर्म पानी में डिप कीजिए, अच्छे से ड्राई कर लीजिए और ऊपर से प्लेन कर लीजिए। क्योंकि ये चॉकलेट की क्रीम है तो बहुत ही आसानी से हो जाएगी। अब बची हुई क्रीम में मैं डाल रही हूँ ब्लैक जेल फ़ूड कलर। अगर आपके पास ब्लैक कलर नहीं है, आप अपने पसंद का कोई भी जेल फ़ूड कलर यूज़ कर सकते हैं, पर ये चॉकलेट की क्रीम है इसलिए जेल फ़ूड कलर ही यूज़ करना है। अच्छे से मिक्स कीजिए और पाइपिंग बैग में भर लीजिए। मैंने किसी भी तरह का नोज़ल नहीं यूज़ किया है, आप चाहे तो नोज़ल से डिज़ाइन बना सकते हैं। मैं इस केक को फादर्स डे के लिए बना रही हूँ, इसलिए इसके ऊपर डैड लिख रही हूँ। आप चाहे तो मॉम लिख सकते हैं, हैप्पी बर्थडे लिख सकते हैं, हैप्पी एनिवर्सरी लिख सकते हैं। मुझे उम्मीद है आप अपनी क्रिएटिविटी दिखाते हुए मुझसे भी अच्छा डेकोरेशन करेंगे। पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर किसी भी तरह का नोज़ल नहीं यूज़ किया है, फिर भी ये केक बहुत ही ब्यूटीफुल दिख रहा है। इसे देखकर कोई नहीं कहेगा आपने इसे घर में बनाया है। इसे देखने के बाद ऐसा लगता है जैसे आपने इसे बेकरी से लाया है। पाइपिंग बैग को थोड़ा सा बड़ा कट करके साइड में बॉर्डर बना लिया है और इसके ऊपर लिख दिया है डैड। मैंने थोड़ा सा वाइट चॉकलेट गनाश बचा लिया था, इसमें पिंक कलर डाल दिया है और हार्ट शेप बना दिया है। आप अपने पसंद से कोई भी डिज़ाइन बनाइए, ये दिखने में अच्छा ही दिखेगा। लीजिए, तैयार है परफेक्ट केक। चलिए इसे कट करके भी देख लेते हैं। बिना फ्रिज में रखे भी आप इसे कट कर सकते हैं। ये केक फ्रिज के बाहर भी दो से तीन घंटे तक मेल्ट नहीं होगा। ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है। मुझे उम्मीद है अब आप भी आसानी से इस तरह से घर में केक बना सकते हैं बिना हैवी क्रीम, बिना ओवन। आप इसे बनाएं और फिर मुझे बताइए ये कैसा बना है। मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ। Bye bye.